नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 32 इयर्स है। ये जब पाम मेरे पास आया तो मैंने पहले एक सवाल पूछा, ये पाम भेजा क्यों है, मुझे कोई तकलीफ दिख नहीं रही है। तो इन्होंने लिखा, जीवन में पापा, मम्मी, वाइफ, बेटी सब अच्छे हैं, लाखों लोग मुझे जानते हैं, मैंने कभी कुछ अपने नाम से किया तो जीरो हो जाता है, ऐसा इनका मानना है। और वही काम दूसरे किसी के नाम से करता हूँ तो भारी सफलता मिलती है, ऐसा क्यों? अब ये जो क्वेश्चन है, इसका एक ये क्वेश्चन का जवाब मैं नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि आपके पास कंटिन्यू इनकम की लाइन है और अच्छा मनी ट्रायंगल भी है, हाथ भी अच्छा है, तो और रुकावटें भी नहीं है कोई जीवन में खास। ठीक है, छोटी छोटी है रेखा है, पर उसके कारण कोई जीवन में बहुत ज़्यादा तकलीफ आए इस तरह की स्थिति नहीं है। तो इन कारणों से आपके हाथ में तो ये सारी स्पष्टता है, पर आपने कहा कि मेरे खुद के नाम पर काम करता हूँ तो सफलता नहीं मिलती, तो मैं तो आपको सलाह दूंगा कोई अच्छे कुंडली का जानकार हो उससे संपर्क करें उनसे, तो हो सकता है आपके इस सवाल का जवाब दिखे। मुझे तो आपके हाथ में प्रोग्रेसिव पाम लग रहा है, आपका खुद का ही। हाँ, जिस तरह का आप जो लेवल बता रहे हो बिजनेस का, बहुत ज़्यादा बड़ा लेवल होगा तो कोई ना कोई घर में किसी न किसी मेंबर के हाथ में लकी साइन हो सकती है। आपके हाथ में वो लेवल की साइनें नहीं है जो बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस दे। ठीक है, प्रोग्रेस है, स्टेप बाय स्टेप जीवन का विकास करते रहोगे, उसका कोई ना नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस है जीवन में तो किसी न किसी व्यक्ति के हाथ में, चाहे माता के हाथ में, चाहे पिताजी के हाथ में, या वाइफ के हाथ में, या आपके सिस्टर के हाथ में, किसी न किसी के हाथ में बहुत अच्छी साइन होगी जो बहुत ज़्यादा ग्रोथ देती है। पर हाँ, नॉर्मल से व्यवस्थित अगर ग्रोथ है उसके लिए ये हाथ एकदम प्रॉपर है और बहुत कम रुकावटों वाला है। पर आपके इस सवाल का जवाब पामिस्ट्री नहीं दे पाएगा। सेकंड है, उम्र 29 से 32 तक शेयर मार्केट में 42 लाख का इन्होंने नुकसान किया। वो दिख रहा है, वो मैं आपको फेट लाइन और जीवन रेखा पर आऊँगा तब जानकारी दूंगा। थर्ड सवाल है इनका, वाइफ बहुत प्यार करती है, मैं भी उससे प्यार करना चाहता हूँ पर वो नहीं कर पाता। सही बात है, जनरली लाइन होती है हमारे रिलेशन की लाइन, ये लोगों के हाथ में जनरली यहाँ तक होती है, और इतनी अगर लाइन है आपके हाथ में तो देखा जाता है पति पत्नी के बीच में संबंध बहुत अच्छे होते, गाढ़ होते। अब आपको ये लाइन मिली हुई है इतनी छोटी सी, तो इसके कारण वो जो एनर्जी चाहिए रिलेशन में, वो एनर्जी आपके द्वारा शो नहीं होती। यही कारण है, दूसरा कोई कारण नहीं। हाँ, किसी दिन ये लाइन अगर बड़ी हो गई तो आप जो एक्सपेक्ट कर रहे हो वो आपके साथ जरूर होगा, पर फिलहाल आपकी ये लाइन बहुत छोटी है, इसके लिए एक हाथ से ताली बज रही है, जो आप चाहते हो कि दोनों हाथ से बजनी चाहिए। तो बस ये एक कारण मुझे लग रहा है पामिस्ट्री के हिसाब से, क्योंकि ये लाइन जब बड़ी होती है तो व्यक्ति के जीवन में देखा जाता है हस्बैंड वाइफ के बीच में बहुत अच्छा गाढ़ संबंध होता है, एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से अंडरस्टैंडिंग करके चलते हैं। अब यहाँ पर आपकी लाइन काफ़ी छोटी है। पेट और हल्का डिप्रेशन रहता है। पेट का तो यहाँ पर अगर कोई लाइन है आपके, ये यहाँ पर दिख भी रही है, ये लाइन व्यक्ति का पेट खराब करती है, हाजमा खराब करती है। और जो डिप्रेशन का सवाल है वो है आपकी ये माइंड लाइन, ये प्रेशर शो करती है। डिप्रेशन नहीं कह सकते इसको, डिप्रेशन के लिए तो यहाँ लाइनें होती है, छोटी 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 बारीक बारीक लाइनें, वैसी लाइन आपके हाथ में नहीं है। जब ये दबाव बना रहता है माइंड लाइन पर, डार्क कलर की रहती है, तो व्यक्ति के जीवन में दबाव बना रहता है। या तो आगे बढ़ने का कोई व्यक्ति दबाव लेता आगे बढ़ने के लिए, किसी न किसी तरह का दबाव रहता है और खुलकर जी नहीं पाता। ये उम्र 36 तक रहेगा, उसके बाद आपकी माइंड लाइन काफ़ी स्मूथ होकर आगे बढ़ रही है, काफ़ी स्मूथ होकर। उसके बाद ये जो प्रॉब्लम है आपका सॉल्व होते हुए आपको दिखेगा। इनका सवाल है काम बहुत अच्छा चल रहा है। इनका एक और सवाल है कि ग्रेजुएशन पूरी नहीं हो पाई। अब यहाँ पर देखें ये ट्रायंगल, और इन्होंने लिखा भी है पढ़ाई में मैं काफ़ी होशियार था। अब ये जो ट्रायंगल है इसकी उम्र अगर गिने तो ये लगभग 18 साल या 17 साल तक अठारह या बीस साल तक की लाइन दिख रही है, एक ऑफशूट भी दिख रहा है और ये ट्रायंगल दिख रहा है, पर उसके बाद ऐसा कोई ट्रायंगल नहीं है यहाँ पर। इसके लिए व्यक्ति पढ़ाई नहीं कर पाता आगे की। ये मैंने कई लोगों के हाथों में देखा है, कई स्टूडेंटों के हाथों में देखा है, कई लोगों के जीवन में देखा है। हाँ, ये इसके बाद अगर कोई छोटा सा भी ट्रायंगल हो तो व्यक्ति को डिग्री प्राप्त होती है। तो हो सकता है ये एक कारण हो आपके जीवन में, और इसी पीरियड में ये आपको ये रेखा ने कट किया, तो ये ब्रेक आ गया आपके जीवन में और आपकी पढ़ाई छूट गई, और उसके बाद कोई ट्रायंगल नहीं दिखने के कारण आप आगे नहीं बढ़ पाए पढ़ाई के मामले में। बाकी का ये सेवा भावी है, इनको सेवा करनी है। मैंने एक दो वीडियो में कहा भी है, जब किसी व्यक्ति के हाथ में यहाँ पर आपको लाइनें ज़्यादा दिखे, दूसरे फोटोग्राफ में यहाँ पर बहुत ज़्यादा लाइनें दिखती है, आपने देखा होगा तहसील प्लेस में या डिस्ट्रिक्ट प्लेस में या कहीं कोई मेट्रो शहर में भी आपको सेवा का कार्य करते हुए बिजनेसमैनों के नाम दिखेंगे आपको, चाहे वो गौशाला हो, चाहे पीने का प्याऊ सब्जेक्ट जो आता है वो हो, कोई ना कोई सेवा का कार्य जो होता है गाँव में या ग्रामीण क्षेत्रों में या तालुका या बड़े शहरों में भी, उनमें आपको बिजनेसमैनों के पैसे लगे हुए दिखते होंगे सेवा के कार्य में, जिसमें उनका कोई नफ़ा नहीं होता। उसका एक ही कारण होता है, यहाँ पर लाइनें होती है और यहाँ पर लाइनें होती है। अब इस हाथ में यहाँ पर लाइनें नहीं है, पर यहाँ पर लाइनें। ये व्यक्ति को कहीं ना कहीं केवल पैसा कमाना नहीं मंजूर करते, कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में सेवा भाव का भी ये दोनों जगह पर मापदंड होता है। तो ये एक कारण इनके जीवन में होगा, ये सेवा कार्य, और ये जीवन भर करते हैं, ऐसा नहीं कि एक बार ही करते। इन्होंने एक दो बार मेंशन भी किया है कि मैं लोगों को पैसा भी देता हूँ, कोई मुझे देता है वापस मैं, या कोई नहीं भी देता, तो ये कोई केयर ज़्यादा करते नहीं। खैर वो अपना अपना खुद का सब्जेक्ट है सेवा का, पर यहाँ पर ज़्यादा लाइनें हो तो व्यक्ति सेवाभावी होता है। हाँ, इनके बिहेव से जो छलक रहा है, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम होगा, मैं अभी भी कहता हूँ बहुत ज़्यादा वॉल्यूम होगा तो हंड्रेड परसेंट इनके किसी न किसी परिवार के हाथ में स्पेशल साइन होगी, या अगर खुद भी यहाँ का अगर बहुत कंसंट्रेशन लगाकर फ़ोटो भेजे तो हो सकता है यहाँ पर कोई स्पेशल साइन दिखे। फिलहाल वो लेवल की नहीं है, पर प्रोग्रेसिव पाम है। अगर नॉर्मल प्रोग्रेस होगा तो ये हाथ एक व्यवस्थित हाथ है।
और ये जीवन भर सेवा कर पाएंगे, ऐसा कोई माइनस पॉइंट दिख नहीं रहा है। और बहुत नॉर्मल पाम है, न के बराबर रुकावटें हैं। सबसे खासियत बड़ी यही होती है, आप जीवन में गाड़ी आपकी चल रही है और स्पीड ब्रेकर जब आते हैं तो हमारा कम से कम दो से चार साल हमारे जीवन के कम हो जाते हैं। जैसे एक लाइन ने काटा यहाँ पर, तो ये लाइन जब काटती है तो ये जो आपने तीन साल पहले कमाया वो गया आपका, फिर ब्रेक आया एक साल का, वो गए बर्बाद, यानी तीन साल तो ये चले गए, तीन चार साल। फिर वापस गाड़ी को स्पीड में लाने के लिए एक दो साल लगते हैं। तो ये एक माइनस पॉइंट रहता है। तो व्यक्ति वो लेवल अर्न नहीं कर पाता जो व्यक्ति एक्सपेक्ट करता है। पर जिस व्यक्ति के हाथ में राहु रेखाएं नहीं होती वो निरंतर प्रगति की ओर बढ़ते रहता है। ये एक सबसे बड़ी खासियत होती है, उनके जीवन में स्पीड ब्रेकर नहीं आते। जो उन्होंने जहाँ से शुरुआत की होती है, एक सीढ़ी one two three four five six और बढ़ते जाता है। पर जब कोई रेखा आती है इस तरह की, तो व्यक्ति के जीवन में डिस्टर्बेंस आता है और फिर से नया गिल्ली नया दाव शुरू हो जाता है। इस तरह की स्थिति होती है। तो ये सबसे बड़ी खासियत है। केवल मैं इनके ये सवाल का जवाब नहीं दे पा रहा हूँ, पापा ये खुद का काम करने के पर जीरो हो जाते हैं और दूसरों के नाम पर करते हैं तो सफलता मिलती है। ये एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है जिसका इनके हाथों पर वो शो नहीं हो रहा, प्रोग्रेसिव पाम है। यहाँ पर देखें तो एक अच्छी सी लाइन बन रही है। इस तरह की लाइन वाला व्यक्ति काफ़ी समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम चौड़ाई भी है और रेक्टेंगल भी है, तो व्यक्ति बैठे-बैठे बोलकर भी कार्य करता है और खूब मेहनती होता है। ऐसे लोगों को रेगिस्तान में भी भेज दो तो वहाँ से भी मीठा पानी निकाल कर लाएंगे। अंगूठा फर्स्ट फैलेंज काफ़ी नुकीला है तो कार्य के प्रति काफ़ी एनर्जी होती है, ध्यान होता है। और सेकंड फैलेंज भी व्यवस्थित है तो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ बात करने में भी एक्सपर्ट होते हैं। प्लस अंगूठा मजबूत है तो अपने हितों की रक्षा करने वाले भी होते हैं। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना रहती है। उंगलियों के फैलेंज सपाट है तो बिजनेस माइंड होता है व्यक्ति का। उंगलियां छोटी है, बहुत फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। यहाँ पर उंगली, सूर्य की उंगली बड़ी है तो हिम्मती स्वभाव होता है व्यक्ति का। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। पर ये उंगली छोटी रह रही है। जब ये उंगली छोटी रहती है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है।
यहाँ पर बुध पर्वत पर बहुत सारी लाइन है, जो इस फोटोग्राफ में तो इतनी ज़्यादा आई नहीं है, पर यहाँ पर बहुत सारी लाइन है। ये व्यक्ति को सुंदरता देती है, वाणी इनकी बहुत सुंदर होती है, बहुत ज़्यादा बिजनेस माइंडेड होते हैं और टेक्नोलॉजी का भी ज्ञान ये लोग रखते हैं, अगर कॉमर्स का स्टूडेंट रहा तो भी। तो ये सारे बेनिफिट इनको मिलते हैं और स्पष्ट वक्ता होते हैं। इन्होंने मेंशन भी किया है कि मैं अपने मन की बात नहीं कर पाता परिवार के सामने भी, पर मुझे इनका बुध पर्वत देखकर नहीं लगता कि इस तरह की स्थिति होगी। अब सूर्य पर्वत पर देखें तो कोई स्ट्रॉन्ग लाइन नहीं है, तो व्यक्ति को बेसिक सफलता आसानी से मिलती है। हाँ, एक अच्छी सी लाइन है ये ग्रे मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन, तो ये एक प्लस पॉइंट है जीवन में। और इनके कंस्ट्रक्शन का काम भी चालू है, ये मकान बना रहे हैं, तो ये मल्टीपल प्रॉपर्टियाँ जीवन में देते रहेगी। विद्या रेखा है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण भी व्यक्ति अपने जीवन में विकास करता है। सेकंड चीज़, लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और वो इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग काम करेंगे पूछ पूछ कर। अब शनि पर्वत पर देखें तो यहाँ पर थोड़ा सा उभार है, तो व्यक्ति को सुबह उठने में इतना आनंद नहीं आता और एक बार बेड से उतर गए उसके बाद व्यक्ति एक्टिव रहता है। अब यहाँ पर दो तीन तरह की लाइन है। एक तो गई ये, ये लाइन इनको कभी ना कभी विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा इनके जीवन में जा रहा है। ये लाइन जब आपकी होती है तो चार तरह की बेनिफिट मिलती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, पॉलिटिकल सपोर्ट या सरकारी सपोर्ट, या व्यक्ति खुद का भी काम करे तो बड़े स्तर को लेकर जाता है। तो वो इन्होंने मेंशन भी किया कि काम बड़े स्तर का ही है। प्लस अगर ये लोग जॉब भी करें, खैर इनको तो जॉब करने की ज़रूरत नहीं है, पर जॉब भी करे तो भी व्यक्ति अच्छी पोस्ट पर पहुंचता है। तो कई लोगों को चारों बेनिफिट मिलती है, किसी को तीन, किसी को दो, किसी को एक। अब जुपिटर माउंट, जुपिटर माउंट अपने आप में उभार है। इस तरह का जुपिटर माउंट पारिवारिक सांसारिक सुख व्यक्ति को जीवन में अच्छा देता है, जो इन्होंने मेंशन भी किया है। और एक दो जगह पर मल्टीपल इनकम की लाइन है, ये व्यक्ति को तीन चार तरह के लाभ देती है। मल्टीपल इनकम होती है व्यक्ति के जीवन में। धार्मिक बनता आदमी, सेवाभावी बनता है, क्योंकि बहुत बारीक रेखा है। और पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस होते हैं उसमें इंटरेस्ट जाता है।
अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है, तो शरीर की ऊर्जा भी व्यक्ति के जीवन में अच्छी होती है, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं, एक स्पोर्ट्स पर्सन की तरह एनर्जी होती है। हाँ, ऐसे लोगों को बचपन में और जवानी में अपशब्दों का प्रयोग करते भी देखा गया और ये जीवन भर रहता है और जैसे उम्र बढ़ती है कम होता जरूर है, पर शरीर की एनर्जी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। भारी मंगल भी देखे, इनके दोनों मंगल देखकर लगता है इनको प्रॉपर्टी में ही इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि जिनके मंगल अच्छे होते हैं उनको प्रॉपर्टी से काफ़ी बेनिफिट होती है। और जिसका बाहरी मंगल अच्छा होता है तो व्यक्ति जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है, पर इनके हाथ में ऐसा कोई संकट दिख नहीं रहा। यहाँ पर देखें चंद्र पर्वत, चंद्र पर्वत भी काफ़ी सुंदर है और उस पर ये जब जीवन रेखा से इस तरह की रेखा कभी जाती है तो ऐसे लोगों का विदेश में आना जाना, ट्रैवल, ये काफ़ी कुछ लगा होता है। और यहाँ पर तो ये क्लियर कट साइन भी लग रही है विदेश से धन प्राप्ति की। ऐसे लोग अगर विदेश में सेटल होना चाहे तो भी बहुत आसानी से हो पाते हैं, बहुत आसानी से, कोई हार्ड सब्जेक्ट नहीं है। और चंद्र भी मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छा है, पर ख़राब भी नहीं है, मध्यम टाइप का चंद्र पर्वत है। सेकंड चीज़ देखे तो बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल बना है, थोड़ा सा ओपन है। ये व्यक्ति को खर्च जरूर कराता है, पर बहुत बड़ा मनी ट्रायंगल होने के कारण इनकम के स्रोत जीवन में अच्छे क्रिएट होते हैं और इन्होंने मेंशन भी किया है। पर जो मेंशन किया, पैसा एक ऐसा सब्जेक्ट है, किसी के लिए 20 या 40 लाख भी अपने आप को वो पैसे वाला समझता है, किसी के लिए 1 करोड़ भी एक पैसे वाले की श्रेणी में आता है, किसी के लिए 10 करोड़ भी पैसे वाली श्रेणी में नहीं आता, 100 करोड़ भी पैसे वाली श्रेणी में नहीं आता। तो ये तो व्यक्तिगत तौर पर आपकी क्या सोच है उसके ऊपर निर्भर करता है। हाँ, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम होगा तो 100% मैंने पहले भी कहा कि कोई ना कोई शुभ साइन आपके परिवार के किसी व्यक्ति के हाथ में होगी और एक व्यवस्थित ग्रोथ होगी, तो ये वो हिसाब से प्रॉपर हाथ है। हाँ, थोड़ा सा खर्च का पैमाना ज़रूर रहेगा क्योंकि थोड़ा सा ओपन है। और दूसरा एडवांटेज है, आपके मनी ट्रायंगल के अंदर ही एक क्रॉस बन रहा है। ये क्रॉस व्यक्ति को अचानक धन लाभ कई बार जीवन में देता है और स्टार होता है तो बहुत ज़्यादा पैमाने पर धन लाभ होता है, पर ये छोटे मोटे पैमाने पर इस तरह का क्रॉस भी धन लाभ आपको जीवन भर देगा।
शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा है तो व्यक्ति में कामुक भावना रहती है, अच्छे कपड़े पहनते, अच्छी तरह रहते, गर्मी इनको पसंद नहीं आती जब इतना अच्छा शुक्र हो। और कई लोगों को पसीना भी खूब आता है, पर ये सबके साथ लागू नहीं होता। पर काफ़ी अच्छा शुक्र पर्वत है, इस तरह का शुक्र पर्वत वाला बहुत अच्छी तरह से रहता है, पैसा भी खूब कमाता है और खर्च भी खूब करता है। इनकी हृदय रेखा देखे तो लगभग जुपिटर माउंट से टच होकर चल रही है। जब किसी की रेखा जुपिटर से टच हो गई तो भरोसे लायक इंसान होते हैं। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे। प्लस एक और चीज़ होती है, थोड़े से भावुक होते हैं जब थोड़ी सी कव लेती है, हल्का हल्के से भावुक भी होते हैं, ये भी एक खासियत होती है। तो हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। हाँ, थोड़ी सी डार्क है तो जीवन में झंझटें जरूर रहेगी इनके, एकदम मुक्त जीवन नहीं जी पाता व्यक्ति जिस तरह का जीना चाहिए, कहीं ना कहीं झंझटें लगी ही रहती है। तो ये वस्तु इनके जीवन भर रहेगी। अब माइंड लाइन, माइंड लाइन पर भी देखें तो आपको यहाँ तक माइंड लाइन मोटी मोटी दिख रही है। ये जब मोटी लाइन होती है और ये पीरियड होगा लगभग जीवन का 36 या 38 तक ये स्थिति रहेगी। जो इन्होंने मेंशन किया है कि हल्का डिप्रेशन रहता है, ये डिप्रेशन नहीं रहता, ये एक्चुअल में दबाव रहता है। डिप्रेशन यहाँ शो होता है, इन लाइनों से शो होता है, जो यहाँ पर जरा भी नहीं है। ये डिप्रेशन नहीं, ये आगे बढ़ने का दबाव कहो या कोई ना कोई दबाव व्यक्ति के जीवन में रहता है और ये 36 38 तक रहेगा। उसके बाद आपकी माइंड लाइन इतनी सुंदर है कि आप बहुत अच्छा रिलैक्स वाला जीवन जिएंगे माइंड के तौर पर। हाँ, 36 38 तक ये प्रेशर आपके जीवन में बना रहेगा और शुरुआत में तो बहुत ज़्यादा था, धीरे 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 हल्का होते होते 36 38 तक में काफ़ी क्लीन हो जाएगी आपकी माइंड लाइन। उसके बाद बहुत अच्छा जीवन मुक्त होकर जी पाओगे। हाँ, हृदय रेखा की झंझटें रहेगी जीवन में, पर माइंड के तौर पर आप काफ़ी रिलैक्स हो जाओगे। और उसके पहले आपको कोई दवाई ववाई भी खाने की ज़रूरत नहीं है, कोई खा भी लोगे तो बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, इसके बाद आपको काफ़ी रिलैक्स हो जाएगा, ये आपकी माइंड लाइन पर दिख रहा है और काफ़ी सुंदर माइंड लाइन है, जुपिटर से शुरू हो रही है।
एक और चीज़, ये इस तरह से शुरू हो रही है, तो बचपन में कहीं ना कहीं वेवीपन भी रहा होगा, क्योंकि कर्व लेती है तो कहीं ना कहीं दबाव भी रहा होगा बचपन में माइंड लाइन। और जुपिटर से शुरू होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है और अच्छी खासी चंद्र पर्वत की ओर आगे बढ़ते बढ़ते बैंड हो रही है, तो व्यक्ति धार्मिक भी होता है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, तो ये खासियत भी इनमें पाई जाती है और काफ़ी बड़ी माइंड लाइन है। तो ऐसे लोग कोई ना कोई ज्ञान लेते ही रहते, शांति से नहीं बैठते, इनको ज्ञान की भूख लगी रहती है और बाहर वालों के लिए उत्तम होते। घर में किसी एक व्यक्ति को थोड़ा ज़्यादा बोल बोल करते होंगे, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं होता, क्योंकि काफ़ी अच्छी माइंड लाइन है और अपनी माइंड के बदौलत काफ़ी जीवन में विकास करेंगे। ये लाइन यहाँ से लेकर ऐसे तक जा रही है और जब कोई भी माइंड लाइन ऊपर की तरफ जाती है बुध पर्वत की ओर, जरा सा भी उसका मुंह, तो व्यक्ति पैसा कमाने में एक्सपर्ट होता है। अब जीवन रेखा को देखें, जीवन रेखा और फेट लाइन के लिए हम इनके क्लोजअप का यूज़ करते हैं। हाँ, एक लाइन और दिख रही है, जैसे यहाँ पर एक पतली लाइन हाजमा खराब करती है, वैसे ये लाइन व्यक्ति को कहीं ना कहीं एक खालीपन का एहसास देती है। एक दो घंटा काम करता है व्यक्ति, उसके बाद खालीपन उसे लगता है। उस खालीपन को भरने के लिए कोई ना कोई व्यसन व्यक्ति अपने जीवन में लगाता है, चाय का, कॉफ़ी का, धर्म का, कामुकता का, कोई ना कोई दवाई का, कोई ना कोई व्यसन जरूर होता है उस खालीपन को भरने के लिए। एक दो घंटा काम करने के बाद एक थोड़े से एग्जॉस्ट हो जाते, ये एक इनमें रहती है। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते, एक तो इन्होंने 42 लैक्स का लॉस किया, एक आपको दिखेगा यहाँ पर एक लाइन ने कट किया, उसके पहले भी एक लाइन ने कट किया, यानी दो लाइनें इनकी फेट लाइन को कट कर रही थी, इसके कारण इनको लॉस गया। और एक यहाँ पर छोटी सी राहु रेखा आई, इसके कारण इनके जीवन में लॉस हुआ ये। अब इनकी जीवन रेखा को देखें, यहाँ तक देखिए माइंड लाइन भी कितनी डार्क है, क्लोजअप में भी बहुत क्लियर ही दिख रही है। ये दबाव रहता है जीवन में, किसी न किसी तरह का बोझ बना रहता है, एक प्रेशर बना रहता है। अब यहाँ पर देखें, ये उम्र लगभग 28 के आसपास इनके जीवन में सहनाई बजी इस लाइन के कारण। और उसके बाद देखिए ये छोटी-छोटी जो लाइन है, 1 2 3 4, ये छोटा-मोटा नुकसान इनको जीवन में देती रहेगी। अब ये ट्वेंटी एट के आसपास की शादी है, उसके दो साल के बाद थर्टी के पास एक छोटी सी रेखा ने काटा तो ये कोई ना कोई नुकसान देती है। उसके तीन साल के बाद एक और रेखा काट रही है, उसके दो साल के बाद एक रेखा और दो साल के बाद एक रेखा, छोटी छोटी है, पाँच पाँच दिन का कोई ना कोई प्रॉब्लम आता है। तो इससे कोई ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़्यादा बहुत बड़ा फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, इस तरह की रेखाएं अगर कंटिन्यू काटती हो तो व्यक्ति के जीवन में टेंस आता है। पर ये केवल यहाँ पर एक छोटी सी काटी रेखा ने और एक उसके बाद यहाँ पर कट की, तो ये आपको जो 42 लैक्स बता रहे हो वो ये दो पीरियड में गया आपका, और एक यहाँ पर छोटी सी रेखा ने काटा, इसके लिए आपके जीवन में आर्थिक नुकसान गया। अब आपका हो सकता है इनकम का जनरेट करने का जो तरीका वो ज़्यादा है, इसके लिए लॉस भी ज़्यादा शो करता है। और जीवन रेखा काफ़ी उत्तम चलकर आगे बढ़ रही, तो स्वास्थ्य जीवन में हमेशा अच्छा रहेगा। और बुढ़ापे में तो बहुत सारे ऑप्शन आपको मिले हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस आपके जीवन में रहने वाली है। अब आपकी धन रेखा पर चले, धन रेखा पर यहाँ तक हम चले, यहाँ पर भी देखिए आप ये कट, ये छोटे-छोटे कट भी व्यक्ति को कहीं ना कहीं थोड़ा सा आर्थिक नुकसान तो देते ही हर जगह। और एक कट यहाँ पर भी आ रहा है, ये 39 के आसपास आपको थोड़ा सा ज़्यादा नुकसान जीवन में होगा। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी जीवन की गाड़ी कमाई का रास्ता कंप्लीट बना हुआ है। और ये यहाँ पर आकर रुक रही है छप्पन के आसपास, और एक लाइन यहाँ से निकल कर और जा रही है, ये विदेश से धन प्राप्ति की है। एक लाइन पूरी जुपिटर की ओर जा रही है। एक व्यवसाय आपका यहाँ से भी अच्छा खासा शुरू होगा लगभग 48 के आसपास से, और ये एक विदेश से धन प्राप्ति की रेखा है। तो कंटिन्यू प्रोग्रेस आपके जीवन में बना हुआ, कहीं पर भी घबराने की जरूरत नहीं। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।